आप देख रहे हैं TNB.
Tamilnadu में बीजेपी और AIADMK का ब्रेकअप हो गया है। AIADMK ने बीजेपी की अगुवाई वाले गठबंधन NDA से अलग होने का ऐलान कर दिया। AIADMK और बीजेपी 2019 से साथ में थे। पहले 2019 का लोकसभा चुनाव, फिर 2021 में विधानसभा चुनाव दोनों ने साथ मिलकर लड़ा था। हालाँकि फरवरी 2022 में स्थानीय निकाय चुनाव में बीजेपी और AIADMK ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था। बीजेपी से नाता तोड़ने का फैसला सोमवार को AIADMK की मीटिंग में लिया गया। ये मीटिंग पार्टी चीफ ई के पलानीस्वामी की अगुवाई में हुई थी। पूर्व मंत्री और AIADMK के सीनियर नेता के पी मनुसामी ने बताया कि मीटिंग में NDA से अलग होने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पास हुआ है। उन्होंने बताया कि 2024 का लोकसभा चुनाव अपनी जैसी सोच वाली पार्टियों के साथ मिलकर लड़ेगी। इस फैसले का AIADMK में स्वागत हो रहा है। AIADMK कार्यकर्ताओं ने पटाखे फोड़कर इस फैसले का स्वागत किया। वहीं पार्टी की ओर से सोशल मीडिया एक्स पर नंद्री मिंदम वराथीरगल लिखा गया। इसका मतलब होता है थैंक यू, दोबारा मत आना। इस फैसले पर बीजेपी की ओर से अब तक कुछ भी साफ नहीं कहा गया। तमिलनाडु बीजेपी के उपाध्यक्ष नारायण तिरुपति का कहना है कि राष्ट्रीय नेतृत्व इस पर टिप्पणी करेगा। बता दें कि दक्षिण भारत में AIADMK ही बीजेपी की एकमात्र सहयोगी पार्टी थी, लिहाजा बीजेपी के लिए ये झटका माना जा सकता है। इस बीच दोनों पार्टियों के बीच विवाद की जड़ तमिलनाडु बीजेपी के अध्यक्ष अन्नामलाई को भी माना जा रहा है। अब सवाल ये उठता है कि अन्नामलाई ही क्यों? तमिलनाडु बीजेपी अध्यक्ष अन्नामलाई को लेकर AIADMK नाराज चल रही थी। इसे लेकर AIADMK के नेताओं ने हाल ही में दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात भी की थी। इस मीटिंग में AIADMK के नेताओं ने नड्डा को अन्नामलाई की ओर से की जा रही टिप्पणियों को लेकर चर्चा की थी। इस मीटिंग में AIADMK ने अन्नामलाई की ओर से पूर्व सीएम अन्नादुरई पर दिए गए बयान पर माफी मांगने की मांग की थी। हालाँकि अन्नामलाई ने इस पर माफी नहीं मांगी। AIADMK का आरोप था कि तमिलनाडु बीजेपी का नेतृत्व जानबूझकर अन्नादुरई, जयललिता और पलानीस्वामी को बदनाम कर रहा है। सोमवार को NDA से अलग होने का जो प्रस्ताव पास हुआ है उसमें व्यक्तिगत तौर पर तो किसी का नाम नहीं लिया गया, लेकिन बीजेपी के राज्य नेतृत्व को दोषी ठहराया गया है। अब सवाल उठता है कि आखिर इन दोनों में दूरियाँ बढ़ी कैसे, वो आखिर बयान क्या था? दरअसल हाल ही में अन्नामलाई में तमिलनाडु के पहले मुख्यमंत्री अन्नादुरई को लेकर बयान दिया था। अन्नामलाई ने अन्नादुरई पर हिंदू धर्म को अपमान करने का आरोप लगाया था और यह भी दावा किया था कि हिंदू धर्म का अपमान करने पर उन्हें मदुरई में छिपना पड़ा था और माफी मांगने के बाद ही वो बाहर आ सके थे। दो हफ्ते पहले एक सम्मेलन में अन्नामलाई ने यह बयान दिया था। अन्नामलाई का दावा था कि जून 1956 में मदुरई के मीनाक्षी मंदिर में अन्नादुरई ने हिंदू धर्म का अपमान किया था। उन्होंने कहा था कि उस समय स्वतंत्रता सेनानी और थेवर समुदाय के नेता पुसुमपोन मुथुरामलिंगा थेवर ही ऐसे थे जिन्होंने अन्नादुरई का विरोध किया था।
अन्नामलाई का दावा था कि इस टिप्पणी के बाद अन्नादुरई को मदुरई में छिपा कर रखा गया था और जब उन्होंने माफ़ी मांगी तभी वो बाहर आ सके। अन्नामलाई के इस बयान पर AIADMK ने आपत्ति जताई थी। AIADMK का कहना था कि अन्नादुरई और मुथुरामलिंगा अच्छे दोस्त थे। AIADMK ने इस बयान पर अन्नामलाई से माफ़ी मांगने को भी कहा था। हालाँकि इस पर अन्नामलाई ने कहा था कि अपनी बात को सच साबित करने के लिए उनके पास 1 से 4 जून 1956 के अखबार की प्रतियाँ हैं। अन्नामलाई की ओर से दिए जा रहे बयानों पर AIADMK ने कड़ी आपत्ति जताई थी। 18 सितंबर को AIADMK ने ऐलान किया था कि बीजेपी से पार्टी का गठबंधन नहीं है और इस तरह NDA से वो अलग हो गई। बाकी ऐसे ही खबरों में अपडेट बने रहने के लिए देखते रहिए TNB. साथ ही हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube channel TNB को सब्सक्राइब करना ना भूलें।